सैंपल साइज 4 है, एन 4 हो गया। एक्स बार कितना है, एस स्क्वायर कितना है और सिग्मा अननोन है। तो टेस्ट स्टैटिस्टिक्स फॉर्मूला क्या हो गया? X bar minus theta upon S upon follows T. Okay, X bar कितना है बेटा? 3.6। थीटा की वैल्यू एक्स नॉट पे कितनी दी है? 0। एस कितना दिया? एस स्क्वायर है वो, तो रूट 20.25 अपॉन 4। हाँ, तो इसका आंसर बताओ। टी 3 डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा ना बेटा? ओके। अच्छा बताओ, पहला क्वेश्चन ये निकाल लो बेटा, आशीष तू निकाल, कैलकुलेशन कर। क्या ये टू टेल टेस्ट है कि राइट टेल टेस्ट है?
Two tail test.
Thank you very much. 2 times करेंगे कि नहीं करेंगे?
यस।
यस बेटा। Theta is equal to 0, theta is not equal to 0। बेटा चेक करना पड़ेगा कौन सा क्वेश्चन है, अट्ठाईसवां ना ये,
सर इसका 0.2 है ऑप्शन।
चेक कर लेता हूँ बेटा अभी एक मिनट। क्या चीज क्या निकाला तुमने भाई? टेस्ट की वैल्यू बताइए।
Sir
1.6, अच्छा ठीक है, ये 1.6 आई है बेटा। अभी पी वैल्यू तो करेंगे। P value is equal to twice T three is greटर देन 1.6। तो अब टी थ्री की 1.6 बताया था आशीष, देख जल्दी से, मुझे लगता है 0.104 आएगी वैल्यू दी हुई है,
यस सर।
तो कितना हुआ?
20।
0.208 इज द आंसर। आया समझ में भाई?
Yes sir.
अच्छा टी क्यू लगाए तो पता चल गया ना।
Yes sir.
अब कैसे पता थीटा मीन है? दिया है नॉर्मल में, देखो थीटा यहाँ पर म्यू की जगह थीटा दिया ना बेटा, तो मीन,
और सिग्मा अननोन था इसीलिए टी लगा।
हाँ बेटा सिग्मा अननोन था इसलिए टी, क्योंकि सैंपल वेरिएंस दिया इसलिए भी टी लगा है।
यस सर, एक 50 क्वेश्चन भी है पी वैल्यू का, वो भी करें।
अभी करा रहा हूँ, आ गया ना? प्लीज लिख लो प्लीज इसको बच्चों। अगर इसकी जगह लिखा हो मरते है theta is equal to 0 और थीटा इज 0.1, अब
सर नल में क्या है?
नल में थीटा 0 है और नहीं, वो 0 तो लिखेंगे, तो टू टेल्ड है, राइट टेल्ड है, left tailed.
तो सर जीरो लेंगे।
H naught theta is equal to 0, H one theta is equal to 0.1, 0.1।
तो सर सिंपल हो गया ना।
कौन सा टेस्ट है, राइट टेल्ड है लेफ्ट टेल्ड है? नहीं, राइट टेल्ड हुआ ना, 0.10 से बड़ा होता है यार।
Yes sir.
सर एच एच वन की वैल्यू देख के डिसाइड करते हैं।
ऑफ कोर्स बेटा, यहाँ भी तो एच वन की वैल्यू देख के डिसाइड किया टू टेल्ड है ये, theta is not equal to zero था, और मीन की रेंज तो होती भी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी है। अब यहाँ पर सिग्मा की टेस्टिंग हो रही है और लिखा है sigma is not equal to zero. अब अरे दिमाग भी लगाना होता है एग्जाम में। स्टैंडर्ड डिविएशन की टेस्टिंग हो रही है, लिखा है sigma is zero and sigma is not equal to zero, then it's a two tailed और राइट टेल्ड। नालायक हो, सिग्मा नेगेटिव होता है कभी? It's a right tailed. अरे वहाँ दिमाग भी तो लगाना है, तो आँखें कान खुली रखनी है, ठीक है। किसकी टेस्टिंग है, क्या बात कर रहा है, मीन की बात कर रहा है, वेरिएंस की बात कर रहा है, एंड सो ऑन। खैर वेरिएंस तो कभी नेगेटिव होता ही नहीं बेटा, इसलिए
सर वैसे टी वाले में आपने बताया ना कि फॉर्मूला तो एक ही है वन टेल।
हाँ बेटा अगर सुनो ध्यान से मेरी बात, वेरिएंसेस की टेस्टिंग ना ज़्यादातर राइट टेल्ड ही होती है, जैसे काई स्क्वायर, एफ टेस्ट ज़्यादातर राइट टेल्ड टेस्ट ही होते हैं। आगे कभी आपने अनोवा टेस्ट पढ़ा होगा, एफ टेस्ट, तो ये सारे, और गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट भी सारे राइट टेल्ड ही होते हैं।
यस सर, लीनियर मॉडल में पढ़ा है।